हम करने जारे हैं में इन्स का प्रिवेस एर क्वेशन अनालिसेज और आज हम देखेंगे जनरल स्टेडिस पेपल टू इंडियन पॉलिटी सेक्षन से एक क्वेशन मैं उमीद करती हूं आप लोगों ने इस क्वेशन को अटेंट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ् जाना चाहिए या दिया जाए तो उसके लिए क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं बेसिकली क्या प्रोसिजर है जिससे गुजरना पड़ता है किसी भी कमिशन को कॉंस्टिटूशन से प्रोवाइड करने से तो इस तरीके का टॉपिक है वैसे बेसिकली आपको इसके अलावा कुछ भी रिक्वाइड नहीं है देखने की तो इन पॉइंट्स को अपने पास जहां पर भी आप अपने इंडियन पॉलिटी के नूट्स बना रहे हैं वहां पर नूट करके जरूर रखिएगा इट विल डेफिनेटली हिल्प यू अलॉट इन दे न लोगों के लिए अप्लोड कर दी जाती है हमारे टेलिग्राम चानल पर ही फ्री ओफ कॉस्ट जैसे की करण्ट अफैर्स की पीडियेफ से या फिर यह जो हम मेंस का प्रीवेसर क्वेशन अनालिसिस करते हैं इसकी पीडियेफ से और उसी के साथ साथ जो वीडियो लेक्शि के लिए तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रत नहीं है आपको अपना टाइम मनी एफट्स कुछ लगाने की ज़रत नहीं है all you need to do is जासर अकाडमी पे आप लोगों के लिए रेगिलरली करंट अफैर्स की वीडियो लेक्शिस अप्लोड किये जाते हैं आपको सिफ कंसिस् जरूर जोइन कीजिए उस बैच को उसमें आपको GS1234 के बिल्कुल 0 से तैयारी करवाई जा रही है जहासर आपको खुद मेंटॉर कर रहे है उस बैच में और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रपर तरीकी से फॉलो करेंगे और जहासर के द्वारत दीगे गईडलेंस को फॉलो करेंगे तो आपको एकजाम निकलने से कोई नहीं रख सकता आपका selection पका है तो जरूर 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 जोइन कीजे किज़ какая match को और हमारा मेंच का भी answer criticizing batch run कर रहा है आप इस batch को भी जरूर जरूर जोइन कीजिए इसमें आपको 500 plus questions की practice कराही जा रही है हमारी expert faculty है वो आपकी answer copies को check करते है mistakes पिताते हैं और improve करने में help करते हैं और उसी के साथ साथ आपको हरे question के regarding example answer भी दिया जाता है और video solution भी provide किया जाता है with proper explanation so guys अगर आप seriously civil services की preparation कर रहे हैं तो आप इन batches को ज़रूर join की जगा join करने के लिए आप नीचे देगाए number 9713-282838 पर whatsapp की थू आप courses की details ले सकते हैं और courses को join कर सकते हैं तो चलिए guys अपना आज का session स्टार्ट करते हैं हमारा question है which steps are required for constitutionalization of commission do you think imparting constitutionality to the national commission for women would ensure greater gender justice and empowerment in India give reasons आयोग के समवधानिक करन के लिए कौन से कदम अवश्यक हैं क्या आपको लगता है कि राश्ट्रे महीला आयोग को समवधानिकता प्रदान करने से भारत में अधिक लैंगिक न्याय और सशक्ती करन सुनिश्चित होगा कारन बताओ जैसे मैंने आपको बताया GS2 इंडियन पॉलिटी सेक्षन से लिया गया है और ये क्वेश्चिन UPSC ने 2020 में पूछा था तो जब हम इस क्वेश्चिन की बात करें तो इस क्वेश्चिन में हमें क्या पूछा गया है पहली चीज First part of the question क्या है कि अगर हमें किसी भी कमिश्चिन को constitutionalize करना है मतलब अगर उसको हमें constitutional status provide करना है तो उसके लिए क्या procedure होना चीए क्या-क्य steps हमें follow करने है ताकि उस कमिश्चिन को हम constitutional status provide कर सके First part Second part में हमें क्या बोला गया है कि एक national commission for women हमें देखने को मिलता है वो national commission for women क्या है एक statutory body है rather than a constitutional body statutory body कौन सी होती है जिसको एक parliament के act के थुरू बनाया जाता है ठीक है तो अब क्या है वो parliament के act के थुरू बनाया तो इसलिए वो statutory body है लेकिन क्या बोला जा रहा है कि आपको क्या लगता है बना दिया जाए तो क्या वो जादा gender justice मतलब की लेंगिक न्याय बरकरार कर पाएगा या जादा दे पाएगा सुनिश्चित कर पाएगा और सशक्तिकरन सुनिश्चित कर पाएगा empowerment ensure कर पाएगा तो उसके viewpoint में हमें बताना है either yes or no हमें अपनी explain करना है उसको अपने reasons देते हुए right so हम इस question को इसी तरीके से follow up करेंगे two parts जो पूछे गए हैं उसी के तहट हम इसको explain करेंगे so let's start with our answer now constitutionalizing sorry constitutionalizing a body gives strong powers which are drawn from the constitution अब constitutionalizing हमें एक word से ही पता चल रहा है जैसे हमने बात की statutory body कौन सी होती है जो parliament की act के तहत बनाई जाती है लेकिन constitutional body कौन सी होती है जिसकी powers कहां से derive होती है कहां से मिलती है constitution से ही मिलती है हमारे भारत के समविधान से उसको वो powers मिलती है तो constitutionalize अगर हम किसी body को कर देते है तो उसको जादा strong power मिल जाती है क्योंकि वो constitution के तहद आ जाता है तो इसलिए उसकी जादा importance बढ़ जाती है और जादा अच्छे तरीके से ensure कर पाता है तो अब हमसे क्या पूछा गया था कि processor क्या है actual में processor क्या involved है तो जहाँ पर थोड़ा सा lengthy question दिखता है कि हमारे पास matter जादा है तो जादा introduction नहीं देनी है हमें क्योंकि हमें world limits का भी ध्यान रखना पड़ता है तो हमने introduction नहीं थी हमने सिर्फ एक line में बता दिया what is constitutionalizing अब हम अपना main part ही शुरू कर देंगे क्योंकि अगर हम introduction में जादा डालेंगे तो हमारी world limit body part के लिए कम हो जाएगी जो कि हमें महाँ पे कम नहीं रखना है अपना part right सो अब हम बात करेंगे कि processor क्या होता है किसी भी commission को constitutional status देने के लिए first क्या है amendment under article 368 which follows the ordinary bill passing process अब कैसे constitutional status दिया जा सकता है सम्वेदान में कैसे डाला जा सकता है उसको एक amendment संशोधन के तहत amendment करके ही हम उसको डाल सकते है constitution में एक constitutional body बना सकते है तो वो amendment article 368 के under हम क्या करते है amendment करते है जो क्या follow करता है ordinary bill pass करने का process follow करते हुए वो amend करता है और amend करके वो क्या करता है commission constitution में डाल सकते है हम amendment करके अब हमने amend कर दिया क्या किया ordinary bill pass किया सबसे पहले next हम क्या करेंगे after that the erstwhile statutory body is abolished अब जैसे हमें question में भी किसके reference में पूछा गया है national commission for women जो मैंने आपको बताया वो क्या है statutory body है तो अगर national commission for women ही है हमें उसको constitutional status देना है तो पहले हमें ordinary bill pass करना पड़ेगा as an amendment under article 368 ठीक है उसके बाद अब ये तो already statutory body है तो हमें उसकी जो ये status है statutory body का उसको खतम करना पड़ेगा abolish करना पड़ेगा ठीक है फिर हम उसको abolish कर देंगे next क्या करेंगे this procedure has been followed previously in case of national commission for backward classes अब यही प्रोसेजर किसके लिए follow कर चुके है national commission for backward classes के लिए उसको वो भी क्या थी एक statutory body थी पहले अब उसको constitutional status provide कर दिया है उसके लिए भी प्रोसेजर फोलो हो चुका है constitutional status empowers the body members to work independently due to the safeguards fixed tenure and protection from removal procedures अब constitutional से basically होता क्या है जब constitutional status provide कर दिया जाता है तो जो उस body में members हैं जैसे कि अगर हम national commission for women की ही बात करें तो वहाँ पे जो भी members हैं काम कर रहे हैं जो वो सकते हैं freely अपना काम वो कर सकते हैं उनके पास safeguards भी होते हैं कि कोई उनको कहीं पे harass ना कर सके या कोई भी corruption ना देखने को मिले ठीक है उनका fixed tenure होता है वो पार्लियमेंट के hands में नहीं दिया जाता है कि पार्लियमेंट अपनी jurisdiction में पार्टाना है और फिर एक amendment के तुरू हमें उस तो क्या कर देना है constitutional body बना देना है तो ये तो था procedure की किस तरीके से constitutional status प्रुवाइट कर सकते हैं currently the national commission on women as a statutory body अब national commission on women जो है वो तो एक statutory body है तो अब वो क्या-क्या safeguards provide करती है या वो क्या चीज़े हमें देती है पहले हम as a statutory body में ही बात करेंगे फिर हम बताएंगे कि क्या अगर उसको ये constitutional status दिया जाएगा तो क्या चीज़े वो ensure कर पाएगा first क्या है it reviews constitutional and legal safeguards for women अब as a statutory body वो क्या काम करती है नाम से पता चल रहा हमें किसके लिए women महिलाओं के लिए तो महिलाओं के लिए जितने भी जाए हमारे समविधान में है या फिर कानून में जो भी safeguards available हैं उनको बनाए रखने के लिए और उनको देखने के लिए कि उसका हर जगा पालन हो उस पे ध्यान रखती है it recommends remedial legislative measures कि जहां पे कुछ measures लिए जाने चाहिए कुछ सुधार करने के लिए वो भी वो recommend करती है it facilitates redressal of grievances कि जो महिलाओं है अगर वो पीडित हैं किसी बात से या उनका कोई law या कोई भी उनका right अगर violate किया जा रहा है तो वो वहाँ पे अपनी complaint कर सकती है तो वो एक grievance cell के तोर पे भी काम करता है next it advises the government on all policy measures कि महिलाओं से related जो भी guidelines होती है या जो भी measures policy measures लिये जाते हैं वो सरकार को उस पे advice करते हैं अपनी recommendation देते हैं obviously यह binding यह binding नहीं होता है यह जो recommendation से binding नहीं होता है government पे वो सिर्फ उनको advice करते है recommend करते है मानना ना मानना ultimately government के हाथ में होता है right but seeing the facts like 7.3 rise in violence against women which got exacerbated during lockdown अब क्या चीज़ है अब हमने जो यह as a statutory body वो क्या-क्या काम करती है वो तो हमें लग रहा है कि बहुत अच्छे से काम कर रही है सब कुछ सही चल रहा है सब कुछ तो है तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो वो statutory body भी बिल्कुल सही है उसको constitutional status की जरूरत ही नहीं है क्यों? क्योंकि वो उनके सारे जो भी constitutional या legal safeguards women के पास है उनको ध्यान रखती है कि वो पूरे हो रहे है ठीक है? government को advice भी करती है complaint भी हो सकती है उसके against वो सारी जो technicalities है जो भी चीज़े है वो उस पे review भी करती है recommendations भी देती है सारा काम तो कर रही है लेकिन वो इतना independently काम नहीं कर पा रही है जो हमें किस से पता चल रहा है NCRB National Crime Records Bureau के एक data से पता चल रहा है कि अभी lockdown में हम जानते हैं इसमें तो हमने news भी देखी है बहुत ज़ादा कि lockdown के time पे महिलाओं की condition और ज़ादा खराब हो गई है क्यूंकि बहुत सारे factors हैं कि depression में चले गए है मानलीजिए persons तो जो male members है family के उन्होंने women members को exploit किया है उनको harass किया है वो चीजें हमें देखने को मिली है violence बहुत सादा बड़ी है महिलाओं के प्रती लेकिन वहाँ पे अब क्या हुआ ये violence क्यूं इतनी बड़ी है कही ना कही तो fault है चाहे नाशनल कमिशन का implementation में fault है या फिर वो independently उतना अच्छे तरीके से काम नहीं कर पारे जितना अच्छे तरीके से उनको करना चाहिए था कोई ना कोई fault तो है या obviously तभी तो ये अब इतना जादा हमें crime rate बढ़ता हुआ देखने को मिले इतनी जादा violence महिलाई जहलने को मिली है उन लोगों को तो ये देखते हुए हम क्या कहेंगे कि हाँ constitutional status तो अब हमें पता चल रहे है required है क्यूं है कि कुछ ना कुछ इसकी functioning में जो ये काम कर रही है National Commission for Women no doubt बहुत अच्छे से इसको set up किया गया है लेकिन इसका काम proper तरीके से नहीं हो पा रहा है क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ faults है तो अब वो क्या faults है first is no legislative powers it can only suggest amendments and submit reports कि उनके पास क्या है legislate करने की powers नहीं है proper तरीके से वही बात आ गई कि उनके पास authority ही नहीं है वो independence ही नहीं है काम करने की उनका काम सिर्फ क्या है जैसे हमने पढ़ा recommend, advice मैंने बोला ना कि binding नहीं है वो सरकार पे वो किसी भी बात के लिए अगर women से related वो कोई भी policy है या उस पे करेंगे तो वो recommended sorry उनका जो status है वो क्या है recommending nature का है वो binding नहीं होगा government पे तो वही चीज़ा है उनके पास वो powers है नहीं legislate करने की वो सिर्फ suggest कर सकते amendments और अपनी reports जो जिसमें उनकी recommendations होगी है जो वो समझते हैं वो चीज़ों को अपनी report में डालके submit कर सकते हैं उनके पास उसको apply करने की action में लेके आने की कोई power नहीं है next no power to choose its own members अब ये body है इसके पास अपने खुद के जो members है वो choose करने के लिए पावर नहीं है वो authority नहीं है कि वो खुद से अपने members को choose करे तो क्या होगी ultimately biasness हमें देखने को मिलेगी वो उतरा independent तरीके से काम कर ही नहीं पाएगा next it has to rely on the central government for financial existence अब वही dependence की बात आ गई कि कोई भी काम करेंगे तो उस काम के लिए पैसे की तुजरत है जहाँ पर central government को लगता है यहाँ जरूरी नहीं है तो वहाँ पर उनको funds नहीं देगी इतने तो वो भी एक limitation है next these factors may impede my free functioning of the body अब यह जो factors है इससे इस body की इस commission की जो proper तरीके से freely independently जो काम हो सकता था वो काम नहीं हो पाता है क्योंकि यह interruption intervention कही ना कहीं आ जाती है right तो यह हमें limitations देखने को मिल रही है in its current status also the commission has achieved in कि अपने present का जोसका status है उसमें क्या क्या चीज़े उन्होंने और भी achieve की है preparing gender profiles of all states and union territories कि उन्होंने gender profiles बनाई है सारे के सारे states और union territories की कि कि किस तरीके से है उन्होंने वो सारा का सारा रखा है taking up women related issues and was proactive in परिवारिक महीला लोक अदालत कि वो women के महीलाओं के issue को court तक लेकर गए है लोक अदालत तक लेकर गए है और पहले ही proactively work भी किया है उन्होंने इस मामले में next reviewing laws like dowry prohibition act, PCP and DT act to make them more stringent कि उन्होंने laws भी देखे हैं इसमें की कहां पे अगर कुछ loophole है तो उसको correct किया जा सके ताकि इनको और भी जादा मजबूत और और भी जादा कठोर बनाया जा सके इन नियमों को ताकि इनका पालन proper तरीके से हो सके और women के against कोई भी exploitation देखने को ना मिले तो अच्छा काम भी किया है इसने no doubt बट कुछ limitations है जिसकी विज़सी है बिल्कुल proper तरीके से अपना 100% नहीं दे पाती है अपनी functioning में तो उसको 100% करने के लिए constitutional status अब बात आती है कि क्या constitutional status provide होने पे इसको 100% किया जा सकता है so we'll see that कि constitution status अगर इसको दिया जाएगा तो वो किस तरीके से help करेगा this is certain that the national commission for women lacks some powers and it should be empowered for better functioning अब यह तो हमने देखा है कि उनमें कुछ powers जिससे legislative powers नहीं है उनके पास ठीक है या फिर financial existence उनके पास proper तरीके से मतलब independently नहीं है उनको मांगना पढ़ता है depend होना पढ़ता है central government पे तो उनको वो दी जानी चाहिए ताकि वो proper तरीके से काम कर सके the question could be also answered by looking at the difference made by granting constitutional status to NCBC and similar bodies कि जो ऐसी कुछ bodies है जैसे हमने बात कि थे कि national commission for backward classes को statutory body ही थी वो पहले लेकिन अब उसको constitutional status दे दिया गया है ऐसी और भी bodies है जो पहले statutory थी उनको constitutional status दिया गया है तो उनको देखिए उनकी working पहले अब कितनी है और उसके हिसाब से देखके हम answer कर सकते हैं कि अब better है उनको constitutional status जब दिया गया है तो अब वो better है तो उस grounds पे हम कह सकते हैं कि जब हम National Commission for Women को भी अगर constitutional status दे देंगे तो वो betterment के लिए ही होगा क्यूंकि जो limitations हमें देखने को military as a statutory body वो limitations नहीं होगी क्यूंकि वो powers उनको provide कर दी जाएंगी जिनकी अभी कमी है जानते हैं हम ये बात तो कि बेशक से क्या है कि पहले के मुकाबले अगर हम देखें तो आज के टाइम पर बहुत चेंज है बहुत जादा betterment के लिए ही change आया है लेकिन फिर भी अभी भी हमें क्या चीज़े देखने को मिलते कि लोग तो बहुत जादा ऐसे बोलते है कि लड़की और लड़का equal है girls and there is no difference between a girl and a boy but उसको action में लेके बहुत कम लोग आते हैं तो ये जो process है कि वो action में वो सिर्फ lips में ना ऐसे words में ही ना हो वो actions में भी proper तरीके से है तो उस process को भी time लगेगा वो भी बहुत पीछे चल रहा है all necessary steps like such legal protection would prove effective only if there is societal change that would be true gentle justice तो ऐसे जितने भी steps है जैसे कि उनको legal protection provide करना वो तभी कारगार साबित होंगे अब जैसे हमने बोला कि constitutional status provide कर दिया जाए कर दो constitutional status provide उससे क्या होगा कि legislative powers उनको मिल जाएंगी ठीक है या उनकी जो वो independent body बन जाएगी मान लिया लेकिन वो तब भी उतना ही काम कर पाएंगे जब तक मतलब उनका काम तब तक ही effective है जब तक ही लोग support करेंगे अगर society में अगर लोग ही अपनी mentality को change नहीं करेंगे तब तक हम gender justice proper तरीके से सही माइनों में gender justice लेंगिंग नयाय हम लेके ही नहीं आ सकते gender neutrality को हम ensure कर ही नहीं सकते हैं जब तक society ही change नहीं होगी ये commissions कितना भी अपना best दे दे लेकिन तब भी जब तक society में change नहीं आएगा ये अपना best नहीं दे पाएंगे राइट तो इस वस आल पर इस question गाईज I hope you all have liked this analysis अपना feedback guys हमार सथ comment section में जरूर शेर कीजेगा so with this we end up the session today here guys thank you so much have a great day ahead Jai Hind